स्टुडेंट्स मैं आपको टीचर युसरा आज सेम सिस्टम प्रोफेसर कंप्यूटर साइंस आज का लिक्टर स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कहनली कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए आज का क्वेस्टिन है वाट इस इस्ट्री ओफ सी लेंगविज प्रोफेसर के लिए और एप्लिकेशन सॉफ्टर के लिए दोनों के लिए जूज की जाती है 1972 में AT&T Bell Laboratories में Dennis Riche ने इसको डिवेलप किया था ठीक है इससे पहले इसको डराइव कहां से किया गया 1970 में Ken Thompson ने भी लेंगविज बनाई थी और उसकी जो भी करेक्टरिस्टिक्स थी उनको यूज करते हुए उस सारी चीज को यूज करके इनोंने C को डिवेलप किया था आफटर टू जियर्स जाने के 1972 में अब बात आती है कि इसमें मसला क्या था जब स्टार्ट में C लेंगविज आई थी तो वो मिशीन डिपेंडेंट थी ठीक है लेकिन आज कल की जो C लेंगविज है वो मिशीन इंडिपेंडेंट है जो के बनाई गई 1980 में और ये किनोंने बनाई आंसी वालोंने that is American National Standard Institute इन्होंने इसको मिशीन इंडिपेंडेंट बनाया और अब की जो C है उसको हम बोलते हैं आंसी C ठीक है और यूजिली जो programmers है वो application programs बनाने के लिए C को prefer करते हैं ठीक है जिस तरह word processing programs, spreadsheet, database management and games ठीक है तो ये सारी जो चीजे हैं ये सारे के सारे application programs बड़े easily हम C language को use करते हुए बना सकते हैं इसके अलावा धेर सारे जो programs हैं वो different electronic devices को control करने के लिए भी हम C language में बना सकते हैं क्यूंके दिन बदिन इसमें नए features जो है वो add होते रहे हैं और अब जो recent version है C का वो totally machine independent हो चुका है जो के that is आंसी C next question है what are the advantages or characteristics of C language and list any two reasons why it would be preferable to write a program in C than in machine language पहले हम सह से देखते हैं कि C language के advantages क्या क्या है ये easy to understand है क्यूं easy to understand है एक तो ये structured है इसमें सारी entire logic of the program चोटे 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 पार्ट में modules में divide करके लिखी जाती है और ये closer to human language भी है इस वजा से ये easy to understand है easily हम इसमें लिखे जाने वाले programs को understand भी कर लेते हैं उनमें modifications भी कर सकते हैं इसको हम middle level language भी बोलते हैं ठीक है क्यूंकि ये बहुत सारे low level language के features को भी use कर रही है और high level language के features को भी use कर रही है और इसमें हम assembly language में बने जाने वाले जो programs है वो भी easily हम इसमें develop कर सकते हैं as in the development of the application software and system software दोनों सूर्तों में हम इसको यूज कर सकते हैं totally machine independent है एक computer में जो भी आप program लिख लेए हैं वो किसी और computer पे easily run हो जाता है ठीक है इसको hardware dependent नहीं होना पड़ता फिर इसमें धेर सारे बने बनाए functions मुझूद हैं c language के अंदर और जिनको यूज करते हुए programmers जस्ट अपने उनको functions को call करते हैं अपने program में और उनको easily use कर सकते हैं ताके उन functions का उन्हें code ना लिखना पड़े फिर like assembly language programmers जो हैं वो c को use करते हुए hardware जो है आपके computer का hardware के जो different components आपके computer के अंदर लगे वे होते हैं उनको easily control कर सकते हैं c language is easy to learn and use c++ जो है यह भी एक language है और यह c की basis पे बनाई गई है अगर किसी को c language आती है तो that would be the first step towards learning c++ ठीक है c++ almost similar to c है और इसमें statements, commands, methodologies जो भी c में use हम करते हैं वो ही usually c++ में use हो रही होती है c language में modules बनाई जाते हैं modularity का यह feature आपको देती है because it is a structured programming language programmer जो है वो entire logic of the program को छोटे-चोटे units में यह functions में divide कर देते हैं और इस तरह से यह modules है यह functions है उनको easily write करना भी हमार लिए असान है और वो translate भी independently हो सकते हैं आगे बात आजाती है कि अगर मैं आपको option दूँ कि आप कोई भी c का program लिखें ठीक है या आप c language में लिखें या आप machine language में लिखें तो आप अगर कहते हैं कि हम c language में लिखेंगे तो why you will use c language instead of machine language because there are many number of reasons जो आप बता सकते हैं जो इसके फ़वाइद है c language के as compared to the machine language आप सारी चीज़ेद बता सकते हैं फिल्हाल हम इदर दो reasons देखेंगे पहली reason क्या होगी because c is easy to learn and use इसमें असानी सा program learn भी कर सकते हैं तो totally zero or one की form में लिखी जाती है तो इसी लिए वो human understandable ज्यादा नहीं है और उसको machine understand अच्छे से करेगी लेकिन हम जो इनसान हैं हम easily ना तो उसको learn कर सकते हैं ना उसमें प्रोग्राम राइट कर सकते हैं और उसमें कोई अगर error आजा है तो हम उसे असानी से ढूंड कर modify नहीं कर सकते उस error को हम remove नहीं कर सकते दूसरी reason जे भी हो सकती है कि machine independent c language उस वज़ा से हम इसे use करेंगे because जो आपका machine language में लिखा जाना वाला program है वो totally hardware dependent होता है ठीक है और हर computer के अंदर अपने set of rules होते हैं कोई भी program लिखने के लिए machine language में लेकिन हमें जब c language को हम use करेंगे तो ऐसा कुछ नहीं है एक computer पे अगर आपने program लिख लिख लिया वो कहीं भी आपका different machines पर easily run हो जाएगा इसलिए आपको machine independent आराम से program मिल जाएगा कोई मसला मसायल नहीं होगा थैंक यू सो मच आपको आज की वडियो कैसे लगी लाजमी बताइएगा